साथियों नमस्कार, मैं डॉक्टर बी एस हाड़ा स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Hada vets club में। आज के इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं, यदि आपके पशु की लेवटी पत्थर जैसी हो गई है, ये जो आप देख रहे हैं ये पत्थर जैसी हो गई है, इसके अंदर गांठें बन गई है, पर थन से दूध नहीं आ रहा है और लेवटी बहुत कड़क हो गई, पत्थर जैसी कठोर हो गई है और थन के अंदर से दूध निकलना बंद हो गया है। यदि ये आपकी समस्या आ रही है तो आज की हमारी ये वीडियो आप पूरी देख लीजिए, आपकी समस्या का समाधान मैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो साथियों वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल पर यदि पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। तो साथियों अभी बहुत सारे पशुओं में हमें दिखाई दे रहा है और मुझे फील्ड में बहुत सारे ऐसे पशु मिलते हैं और मेरे पास कई सारे कॉल्स भी आते हैं कि डॉक्टर साहब हमारी भैंस ब्याई है, लेकिन ब्याने के बाद क्या हुआ कि थन बिल्कुल सही है, लेकिन थन से जो ऊपर वाला हिस्सा यानी जो लेवटी वाला हिस्सा है, जो आप देख रहे हैं लेवटी, यह पूरा पत्थर बन गया, यह बहुत ज़्यादा कठोर हो गया और पशु के थन से दूध नहीं आ रहा है। अब आप ऐसा कुछ उपाय बताइए कि जिससे ये हमारे लेवटी वापस से नरम हो सके, वापस से हमारा पशु दूध दे सके। तो साथियों आप लाइक भी बहुत कम करते हैं, तो लाइक जरूर करें, लाइक अभी से कर दे, फिर बाद में आप वीडियो में इतना गुम हो जाते हैं कि लाइक करना भूल जाते हैं। इसे लाइक का बटन अभी दबाइए, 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 ठीक है। तो हमें इसका इलाज बताइए। अब यहाँ पर इसका इलाज साथियों सबसे यूनिक होता है, सबसे अलग हमें इसका इलाज करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर हम केवल mastitis का इलाज करेंगे तो शायद ही उससे ये ठीक हो, क्योंकि जब Fibrosis मास साथियों बन जाता है तो उसको हटाना बेहद मुश्किल होता है। आप ऐसा नहीं कि एक दिन दवा कर लोगे तो ये सारा मांस खत्म हो जाएगा, सारा मांस बिखर जाएगा और आपका पशु दूध देने लगेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन होगा कब, टाइम लगेगा, ऐसा नहीं कि एक दिन में आप ये कर सकते हैं। साथियों बात करेंगे इसका इलाज की, तो साथियों यह कभी-कभी हमें एक थन में दिखाई देता है, यानी थन में मान लीजिए थन है या चारों थन है, यहाँ पर ये UDDER है, इस UDDER पूरा पत्थर जैसा बन गया और एक थन भी पत्थर जैसा बन गया है। एक थन में भी ये पूरी पूरी नस हमें ऐसा, जब हम थन को दबाते थन में ऐसा लग रहा है कि ये थन भी कड़क है और अंदर इसके कुछ नस ऐसी है कि जो पत्थर जैसी हो गई है, तो उसको भी हम Fibrosis मास ही बोलते हैं, यानी Fibrosis mastitis बोलते हैं उसको। यह एक mastitis का एक प्रकार होता है। इस वाले mastitis में थन सुरक्षित रहते, थन सड़ते नहीं, थन में कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन थन क्या है कि अंदर से मरते हैं, यानी अंदर से वह Fibrosis जम जाता है तो वह दूध आने नहीं देता है। बाकी थन बिल्कुल कवर रहते हैं, थन बिल्कुल सही रहते हैं, थन में किसी प्रकार की कोई भी हमें दिक्कत देखने को नहीं मिलती है। बात करें इसके इलाज की, तो साथियों इस मांस को गिलाने के लिए, इस मांस को ख़त्म करने के लिए, यदि आपके पशु में ऐसा हो गया है, किसी गाय में यदि दो थन से दूध आना बंद हो गया है और ऊपर लेवटी उसकी पत्थर जैसी हो रही है, बाकी थन सही है, तो भी कोई दिक्कत नहीं, तो भी ये काम फार्मूला काम करे। यदि आपका थन भी पत्थर के जैसा कड़क हो गया, ऊपर लेवटी भी पत्थर जैसी कड़क हो गई, तो भी हमारे फार्मूला दोनों तरफ से काम करेगा, चाहे एक थन में हो, चाहे दो थन में हो, या चाहे पूरी लेवटी पत्थर की बन गई हो, उसमें भी आप यह काम कर सकते हैं।
आपको वहाँ पर सबसे पहले साथियों करना है, आप वहाँ पर हल्के फुल्के एंटीबायोटिक से वहाँ पर आप काम नहीं चला सकते हैं। आपको वहाँ पर सबसे बड़ा एंटीबायोटिक लगाना पड़ेगा, क्योंकि छोटे मोटे एंटीबायोटिक उस Fibrosis को कवर अप नहीं कर सकता, उस Fibrosis मास को अलग नहीं हटा सकता है। तो वहाँ पर हम एक ऐसे एंटीबायोटिक का यूज़ करेंगे कि जो कि mastitis का बाप है। उस एंटीबायोटिक का नाम है एमसेप्ट आता है, जैसे ढाई हज़ार एम जी का आता है, तीन हज़ार एम जी का आता है, ऐसे मेमी का आता है। कई सारे ब्रांडेड बनाते हैं इन इंजेक्शनों को, जिसमें होना चाहिए सेप्टिजोक्सिम। ये जो एमसेप्ट इंजेक्शन दिखाई दे रहा है आपको, ये आप तीन हज़ार एम जी का लीजिए, पशु को आईवी दे दीजिए, आईवी देना आपको, दूसरा एंटीबायोटिक प्रयोग नहीं करना। आप यह करिए, यदि आपको सुधार लाना चाहते हैं तो आप यह करिए, तीन हज़ार एम जी का सेप्टिजोक्सिम इंजेक्शन पशु को सीधे जुगलर वेन में आपको उसको आईवी कर देना है। या आप आज आपने आईवी किया, आठ दिन फार आठ दिन बाद फिर आपको दोबारा से इसको आईवी करना पड़ेगा। यानी ऐसा नहीं कि बस आज आपने आईवी कर दिया और छोड़ दिया, ऐसा नहीं है। आठ दिन बाद हमें आईवी करना और दूसरे दिन भी नहीं करना। ऐसा नहीं कि एमसेप्ट आज आपने आईवी कर दिया और कल फिर करें, ये सब बिल्कुल गलत होता है। आप आज करें, इसके आठ दिन बाद फिर इसको आईवी दे सकते हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। अब आप यहाँ पर ये तो ही इंजेक्शन की बात कि हमने एंटीबायोटिक का यूज़ कर लिया। इसके अलावा हमें यहाँ पर क्या करना है, एक हमें इंजेक्शन हमें इसके साथ प्रेडनिसोलोन भी देना है। प्रेडनिसोलोन दस एम एल इसके साथ आज लगाइए और दस एम एल जब भी इंजेक्शन आठ दिन बाद लगाए दस एम एल हमें उस समय प्रेडनिसोलोन देना है। देखिए इसका ट्रीटमेंट कैसे होता है। दस एम एल आज देना, दस एम एल आठ दिन बाद देना, एमसेप्ट एक आज लगाना, एक आठ दिन बाद लगाना, इसके बीच में हमें कुछ भी देने की जरूरत नहीं। अब इसके अलावा हमें यहाँ पर एक पाउडर फॉर्म में आता है, जैसे मेस्टिकेट आता है, मेस्टिलेप आता है, मेस्टाफास्ट आता है, ऐसे कई सारे mastitis के पाउडर आते हैं। आप एक पाउडर खरीदिए, उसमें से पाउच वाला आता है, कई सौ सौ ग्राम के पाउच आते हैं, कई पचास पचास ग्राम के पाउच आते हैं। तो वह पाउडर आपको मेस्टाफास्ट पाउडर आपको पशु को एक एक पाउच सुबह शाम लगातार दो दिन तक आपको पशु अपने पशु को यह देना है। किसमें? जब थन कड़क हो जाए, जब लेवटी में Fibrosis मांस जम जाए, उसके लिए। इसके अलावा ये तो आपको देना ही देना है। देन इसके बाद आपको क्या करना है, पशु को आप क्या करें कि मीठा सोडा ले पचास पचास ग्राम, पशु को पाँच दिन तक पचास पचास ग्राम मीठा सोडा आपको पशु को खिलाना है। क्या करना है, पचास पचास ग्राम पशु को आपको मीठा सोडा खिलाना है। इसके अलावा हमें यहाँ पर दस दस ग्राम पशु को नौसादर खिलाना है, यानी अमोनियम क्लोराइड पशु को हमें दस दस ग्राम पर डे के हिसाब से देना है और वह पचास पचास ग्राम मीठा सोडा हमें लगातार पशु को पाँच दिन तक देना है और पाँच दिन तक यह भी हमें देना है। साथियों इसके अलावा हमें यहाँ पर कुछ सिरप का भी प्रयोग करना पड़ता है, जो कि यहाँ पर बहुत अच्छा काम करती है और मैंने फील्ड में उसको बहुत शानदार प्रयोग देखा है। कई पशुओं के उससे हमने थन भी खोले हैं, जिससे कि थन बंद हो गए थे और जिससे कि हमारी ये जो Fibrosis समस्या, इसमें तो बहुत रामबाण दवा है जिसका नाम है वाइटामेच, UDDER एच, सुटवाल एच, निकोलस एच, ऐसे नाम से कई आती है जिसमें होता है कि विटामिन एच होना चाहिए कुल मिलाकर। लेकिन विटामिन एच कंपनी यदि आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। यह विटामिन एच अपने पशु को आप दस दस एम एल पर डे के हिसाब से एक लीटर के लाइए और दस दस एम एल या पंद्रह पंद्रह एम एल पर डे अपने पशु को पिलाना चालू कर दीजिए। बहुत ही शानदार काम करती है। इसके अलावा आप यहाँ पर विटामिन ए डी थ्री एच का इंजेक्शन भी पशु को लगा सकते हैं एक से दो दिन तक। और आप यहाँ कर क्या करें, पशु को मिनरल मिक्सर देना चालू कर दे। पशु को पचास पचास ग्राम पर डे के हिसाब से आप पशु को मिनरल मिक्सर दीजिए, आपका काम हो जाएगा। और आपके जो ये जो Fibrosis जमा हुआ है इसके लिए आप क्या करें, हल्का सा बर्फ़ फ्रिज में रखें। उस बर्फ़ को जमने के बाद इस UDDER के ऊपर हमें मालिश करनी है ताकि यह मांस वहाँ से बिखर सके, यह वहाँ से अलग हट जाए और आपके पशु के UDDER वापस से ढीली पड़ जाए और वहाँ से दूध आने लगे। इसके लिए हम बर्फ़ की सिकाई करेंगे। साथियों, जब आप यह काम करेंगे तो आपके पशु के थन से दूध आना भी चालू हो जाएगा और जो UDDER कड़क हुआ था जिसमें मांस बन गया था, पूरा पत्थर जैसे हो गया, वह एकदम से लूज हो जाएगा और आपका पशु भी एकदम से ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अब यदि आप चाहते हैं यहाँ पर तो एक और क्रीम आता है, जैसे कि थोमोफोम नाम से क्रीम आता है, जो कि यदि गठाने हो रही है, यदि बीच बीच में आपको ऐसा लग रहा है गठान टाइप का है या पत्थर, मान लो पत्थर में पूरी गठाने हो जाती है, पूरा पैक हो जाता है, पूरा कड़क हो जाता है, तो वहाँ पर ये थोमोफोम आप क्रीम लाइए। इस क्रीम दो तीन क्रीम लाइए, दो क्रीम लाइए आप, इसकी दिन में तीन बार आपको उसके ऊपर मालिश करनी है। गाय के ऊपर, UDDER के ऊपर, पशु के UDDER के ऊपर में दिन में दो से तीन बार पशु की मालिश करनी है UDDER पे। तो जिससे क्या होगा, ये मांस बिखर जाएगा और आपका पशु साथियों तुरंत ठीक होने की जल्दी से जल्दी उसको रिकवरी होने लगे। मैंने साथियों जो भी फार्मूला बताया, आप यह फार्मूला यदि एक बार में आपको समझ नहीं आता है तो वीडियो दोबारा से रिपीट करके देखिए, आपको यह वीडियो अच्छी आसानी से समझ में आ जाएगा। और यदि आपका पशु में यह वाली समस्या दिखाई दे रही है आपको कि UDDER कड़क हो गया, थन कड़क हो गया, मांस जम गया, तो साथियों ये उपाय करिए, गारंटी लेता हूँ आपका पशु तुरंत ठीक हो जाएगा। साथियों हमारी वीडियो यदि आपको पसंद आए हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर करना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।